नमस्कार, तो आज हम बात करेंगे Assam Football के बारे में, क्योंकि Assam Football में ऐसा कुछ हुआ है जो पहले मैंने तो नहीं देखा कि एसोसिएशन का ही एक व्यक्ति खुद ऐसा बोल रहा है कि हमारे एसोसिएशन में इन लोगों ने scam किया है। तो Assam Football एसोसिएशन के जो जॉइंट सेक्रेटरी है उन्होंने आरोप लगाया है Assam Football एसोसिएशन में ही जो दो व्यक्ति है, सेक्रेटरी और ट्रेजरर जो है, उन पर आरोप लगाया कि इन दोनों ने कुछ पैसों का इधर उधर कुछ गबन किया है, ठीक है। और ये क्यों सच है? क्योंकि उन्होंने इससे रिगार्डिंग एफआईआर भी कर दिया, ठीक है। तो अगर कोई व्यक्ति जो है एफआईआर तक पहुंच चुका है, मतलब कि कुछ बात में दम है उनकी। तो नॉर्थ ईस्ट में Assam Football क्यों पीछे जा रहा है, इसका आप सीधा सीधा आप जो अंदाजा लगा सकते हैं। तो हम बात करते हैं अभी जो आरोप लगाए गए हैं joint secretary of Assam Football Association के द्वारा। तो सबसे पहले देखिए, जो Assam Football एसोसिएशन के जॉइंट सेक्रेटरी थे उन्होंने ऑल india football फेडरेशन को एक आरटीआई के थ्रू उन्होंने डिटेल्स पूछी, ठीक है, जिसमें उनको कुछ पता चला कि बैलेंस शीट जो Assam Football एसोसिएशन की है उसमें कुछ पैसों का इधर उधर है और वो लगभग 35 लाख रुपए इधर उधर दिखे उनको। तो Assam Football में scam का मामला है कि 2019 में india versus Oman world cup qualifier match था जो कि असम में होना था, और ऑल india football फेडरेशन ने इसके लिए Assam Football एसोसिएशन को 22 लाख रुपए दिए, ठीक है। इसके अलावा टिकट सेल्स का भी 60% दिया जो लगभग 8 लाख रुपए था। बाकी वहां पे मैच के दौरान जो कोल्ड ड्रिंक्स हो गया, फास्ट फूड हो गया, ये बिके होंगे, इसकी कमाई अलग है। तो ये जो पैसा था ऑल india football फेडरेशन की साइड से Assam Football एसोसिएशन को दिया गया था, मतलब 2019 की बात है। लेकिन बैलेंस शीट में Assam Football एसोसिएशन की जो बैलेंस शीट है उसमें मेंशन ही नहीं है ये जो पैसा है, है ना, ये वाला पैसा 22 लाख रुपए प्लस टिकट सेल्स का 8 लाख रुपए, ये मेंशन नहीं है। ऐसा कहना किसका है? Joint secretary of Assam Football Association. तो बैलेंस शीट में ये दिखाया गया कि Assam Football एसोसिएशन ने 18 लाख रुपए उस मैच में खर्च किए थे खुद से, जबकि ऑल india football फेडरेशन बोल रहा है कि पैसे तो हमने खर्च किए थे, हमने दिए थे। तो ये है गड़बड़ घोटाला। और Assam Football एसोसिएशन के जो जॉइंट सेक्रेटरी है उनका कहना है कि ओवरऑल 35 लाख रुपए जो है वहां पर सही तरीके से नहीं दिखाए गए हैं बैलेंस शीट में। और देखिए ये बात भी बिल्कुल हवे में नहीं है, क्यों? क्योंकि इस चीज की एफआईआर की जा चुकी है थाने में, ठीक है। अब सोचिए कि ये खुलासा करने के बाद सबसे खतरनाक चीज क्या हो सकती है। सबसे खतरनाक चीज ये हुई कि खुलासा करने के बाद ही जो Assam Football एसोसिएशन के जॉइंट सेक्रेटरी है उनको कमेटी से बाहर कर दिया गया है, ठीक है। तो एक तरफा मतलब एक तरफा काम कि सीधे बाहर, कि आपने खुलासा किया अब आप बाहर, आप इस कमेटी में रहने योग्य नहीं है, बिकॉज आपने तो हमारी पोल खोल दी।
एवरीबॉडी, सबके सब चोर हैं साले।
अब मेन बात यहां पर यह आती कि जिन लोगों पर ये आरोप लगे हैं वो इस चीज का बचाव कैसे करेंगे, ऑल india football फेडरेशन यहां पर किस तरीके का रवैया अपनाएगा जब ये चीज सीधे सीधे ओपन हो चुकी है। क्योंकि भाई आरटीआई के थ्रू ऑल india football फेडरेशन ने खुद ये डिटेल दी है कि उन्होंने तो उस टाइम पैसे भेजे थे जो कि Assam Football एसोसिएशन की बैलेंस शीट में तो दिख ही नहीं रहे हैं।
तो यहाँ पर कुछ तो झोल होना चाहिए, है ना। और ये भाई ज्वाइंट सेक्रेटरी का खुद कहना है, इसलिए इस बात में कुछ तो सच्चाई है। ज्वाइंट सेक्रेटरी का कहना है, हमारा कहना नहीं है, हम इसमें कुछ नहीं है, हम तो खाली बात आप तक पहुंचा रहे हैं कि ऐसा झोलझाल हुआ है Assam Football एसोसिएशन में। तो इससे आप सोच सकते हैं Assam Football में क्यों, क्यों आपको जो है चीजें डेवलप होते हुए नहीं दिख रही है। और सबसे खतरनाक बात जो कि बहुत पहले से चली आ रही है, असम स्टेट लीग कहाँ है, किधर है, इतने सालों से क्यों नहीं हुई असम की स्टेट लीग? पूरे नॉर्थ ईस्ट में हर जगह स्टेट लीग्स हो रही है, मिजो लीग, मणिपुर लीग हो रही है ना, लेकिन आपके असम की स्टेट लीग किधर है? कैसे मिलेगा प्लेटफॉर्म वहां के प्लेयर्स को, वहां के प्लेयर्स कैसे आगे निकलेंगे प्लेटफॉर्म के बिना, बताइए। वहां के प्लेयर्स जो है आपने देखे, कुछ प्लेयर्स isl तक आए, india टीम तक आए हैं, जैसे तैसे आए हैं। अब सोचिए अगर आपकी स्टेट लीग ही नहीं है, वहां पे लीग ही कहाँ है? गुवाहाटी लीग होती है जो हमने सुनी है, देखी है, असम की स्टेट लीग तो नहीं है। इवन भाई छोटे छोटे स्टेट्स में लीग चालू हो चुकी है, छत्तीसगढ़ में लीग चालू हो चुकी है, एमपी में लीग चालू हो चुकी है, ठीक है। असम जहां पे इतना football है कंपेयर टू सेंट्रल india के स्टेट से तो कंपेयर ही नहीं है कोई, आपकी स्टेट लीग नहीं है, कितना football है वहां पे। तो सोचिए ना, किसी ने बोला क्यों नहीं आज तक? कब हुई थी लास्ट असम स्टेट लीग? सोचने की बात है, सवाल खड़ा होना चाहिए इस बात पे। आपकी स्टेट लीग नहीं है, ठीक है, आपके पैसों का ये गबन निकल के आ रहा है सामने, जो कि आपके एसोसिएशन के ही व्यक्ति आगे आकर बोल रहे हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं जो अब वहां के footballfans का तो बिल्कुल इस, मुझे लगता है फ्रस्ट्रेशन आएगा सबको, क्योंकि जब ये खुलासा हुआ है, और आना भी चाहिए बिल्कुल, है ना, क्योंकि जो देश हित के लिए सोचता है उसके दिल में तो बिल्कुल फ्रस्ट्रेशन आएगी, गुस्सा आएगा, आक्रोश आएगा। तो अब कैसे बचाव इस चीज का होगा, मैं ये जानना चाहता हूं, ये देखना चाहता हूं, क्योंकि अगर एफआईआर की गई है, इसके ऊपर जांच किस तरह की होगी, ऑल india football फेडरेशन यहां पर कैसे, मतलब किस टाइप के स्टेप्स लेगा, ये सब चीजें बहुत मायने रखने वाली है। तो आप अगर असम से तो इस चीज को आप किस तरह से देखते हैं, या आप कहीं से भी हो भारत में, एक भारतीय football फैन तो आप हो ही ना, तो आप इस चीज को किस तरह से देखते हैं, इस स्कैम को किस तरीके से देखते हैं, आप जरूर कमेंट में लिख के बताएं। और आप इसके ऊपर किस तरह की कार्यवाही देखना चाहते हैं इस चीज पर, क्या ऐसे लोगों को पद से हटाना चाहिए, या जो भी आपको लगता है, आप जरूर आपके जो भी विचार एकदम, क्योंकि आपको पता है आप सच्चे हैं, है ना, तो आप आपके विचार जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।